साथियों, पहले की सरकार से हमारे संस्कार भी अलग है, सरोकार भी और रफ्तार भी अलग है। पिछली सरकार ने अपने आखिरी चार वर्षों में सिर्फ साढ़े पच्चीस लाख घर बनाए थे। उनकी सरकार के लास्ट फोर ईयर में पच्चीस लाख पचास हजार मकान बनाए थे, जबकि बीते चार वर्षों में हमारी सरकार ने करीब एक करोड़ पच्चीस लाख से ज्यादा, यानी पांच गुना से अधिक लोगों के लिए घर बनाए गए हैं। इसका मतलब इतना काम उनको करना होता तो शायद दो पीढ़ी चली जाती। प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत पूरे महाराष्ट्र में आठ लाख घर बनाए जा रहे हैं। साथियों, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बेघर लोगों के लिए अच्छी सोसाइटी का निर्माण किया जा रहा है और ये वो आदर्श सोसाइटी नहीं है जो कि पुरानी सरकार के दौरान चर्चा में रही थी, बल्कि ये सही मायने में आदर्श सोसाइटी बनाई जा रही है, जहां एक सामान्य परिवार के सपने पलते हैं, बेहतर भविष्य का आत्मविश्वास जगता है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हमारी सरकार ढाई लाख रुपए तक की मदद सीधे बैंक में जमा कर रही है, यानी लोन का अमाउंट सीधे ढाई लाख रुपए घट जाता है। यानी निम्न और मध्यम वर्ग की मदद होम लोन में भी की जा रही है। इसके अलावा पहले के मुकाबले होम लोन पर ब्याज दर भी काफी कम हुई है। सरकार द्वारा इस योजना के तहत कमजोर तबके के लोगों को, निम्न आय वर्ग वालों को साढ़े छह प्रतिशत की इंटरेस्ट सब्सिडी भी दी जा रही है। मिडिल इनकम ग्रुप वाला को तीन से चार प्रतिशत की इंटरेस्ट सब्सिडी दी गई है। इन प्रयासों का मतलब यह हुआ कि अगर किसी ने 20 लाख रुपए का होम लोन 20 वर्ष के लिया है तो उसे इस अवधि में करीब करीब 6 लाख रुपए तक की सहायता सरकार द्वारा दी जा रही है। साथियों, सरकार की इन्हीं ईमानदार कोशिशों का नतीजा है कि बीते एक डेढ़ वर्ष में लाखों लोगों ने अपना पहला घर इस योजना का लाभ उठाते हुए बुक किया है, खरीदा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते सात आठ महीने में नए घर खरीदने की रफ्तार पिछले वर्ष के मुकाबले दो गुनी से भी ज्यादा अधिक हुई है। मुझे बताया गया है कि आज जो योजना शुरू हो रही है उसमें भी इस तरह के लोगों की मदद की जा रही है। महाराष्ट्र में पचासी हजार से ज्यादा लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 2000 करोड़ रुपए की मदद मिल चुकी है। साथियों, हम सिर्फ मध्यम वर्ग के अपने घर के सपनों को ही साकार करने में मदद नहीं कर रहे हैं, बल्कि इससे जुड़ी दूसरी दिक्कतों को भी दूर कर रहे हैं। चार वर्ष पहले तक किस किस प्रकार की समस्याएं अपनी जीवन भर की कमाई से बुक किए घर को पाने में होती थी, इससे आप भली भांति परिचित हैं। कुछ लोगों की मनमानी और गलत नीयत के चलते कैसे बरसों तक आपका घर फंस जाता था। ऐसा भी होता था कि वादा वो कुछ और करते थे और डिलीवरी कुछ और होती थी। इस प्रवृत्ति पर रोक लगाने का एक बड़ा प्रयास हमारी सरकार ने किया है। आज रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी रेरा देश के अधिकांश राज्यों में नोटिफाई किया जा चुका है। 21 राज्यों में तो ट्रिब्यूनल भी काम कर रहे हैं। मैं फडणवीस जी को बधाई देता हूं, क्योंकि महाराष्ट्र देश के उन राज्यों में है जिसने सबसे पहले रेरा को लागू किया है।
देश भर के करीब पैंतीस हजार रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स और सत्ताईस हजार रियल एस्टेट एजेंट्स इससे रजिस्टर हो चुके हैं। इसमें भी महाराष्ट्र के सबसे अधिक प्रोजेक्ट शामिल है। साथियों, सोचिए, सत्तर वर्षों से बिना किसी सख्त और स्पष्ट कानून के रियल एस्टेट सेक्टर चल रहा था। अगर पहले ही इस प्रकार का कानून सरकारें बना दी तो घर खरीदारों को अदालतों के चक्कर ना लगाने पड़ते और रियल एस्टेट सेक्टर भी ईमानदारी के साथ खूब फलता फूलता।